Hey guys, this is Neeraj and you watching Qtricks 2.0। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। जो जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो है, दो धनात्मक संख्याओं का योग 63 है, यदि उनमें से एक संख्या x दूसरी संख्या की दो गुनी है तो समीकरण क्या होगा। तो अब यहाँ पे समीकरण की बात की गई है कि ए बी सी डी आपके पास चार ऑप्शन है, इसमें से क्या आपका आंसर होगा ये आपसे बोला गया है। तो देखो ध्यान से क्वेश्चन में दो धनात्मक संख्याओं का योगफल 63 है। मैं एक चीज और आपको क्लियर कर दूं, 2021 2022 दो परीक्षाएं पिछले दो वर्षों में हुई हैं। उससे पहले कोरोना से पहले, कोविड से पहले जितने भी dled की परीक्षाएं हुई हैं हमेशा पेपर केवल और केवल हिंदी माध्यम में आया है। 21-22 में जो है इंग्लिश हिंदी दोनों में आया है और अब से कंटिन्यूअसली हिंदी इंग्लिश दोनों में ही आएगा। तो जो पेपर हम कर रहे हैं ये उससे पहले का है, इसीलिए केवल हिंदी में अवेलेबल है, बाकी इंग्लिश हिंदी दोनों में अवेलेबल रहता है। लैंग्वेज की प्रॉब्लम maths में नहीं होती है, कोई इशू नहीं होगा आप लोगों को। दो धनात्मक संख्याओं का योगफल 63 है, यदि उनमें से एक संख्या x दूसरी संख्या की दो गुनी है तब समीकरण क्या है। ध्यान दीजिएगा, दो संख्याओं का योगफल 63 है, तो अब यहाँ पे दो अलग अलग संख्याएं एक्स वाई तो हम मान नहीं सकते, क्योंकि अगर हम ऑप्शन देखें तो केवल एक्स एक्स बोला गया है, है ना। तो हमें क्या बोला कि उनमें से एक संख्या x है, तो हम मान लेते हैं कि एक संख्या x हो गई, तो डेफिनेटली जो दूसरी संख्या होगी वो हो जाएगी 63 माइनस एक्स। क्या होगी? 63 माइनस एक्स। क्यों होगी भाई? क्योंकि दोनों का एडिशन 63 है। अगर आप इन दोनों को जोड़ दोगे, x plus sixty three minus x करोगे तो 63 x x cancel हो जाएगा, बचेगा 63, है ना। तो इसीलिए बोला कि पहली संख्या x है और दूसरी संख्या जो है वो है 63 माइनस एक्स। अब क्या बोला गया है कि जो संख्या x है ना वो दूसरी संख्या की दो गुनी है। जो संख्या x है वो इस संख्या की दो गुनी है, आपसे ये बोला गया है। अब हम क्या करेंगे, देखना ध्यान से देखना। अब हम इन दोनों को इक्वल कर देंगे, 63 minus x is equal to x, ठीक है। क्या बोला है कि जो x है वो इसका डबल है, तो हमें क्या करना होता है, हमें बैलेंस करना होता है, है ना। हमें क्या करना होता है, हमें बैलेंस करना होता है। तो अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो क्या बोला गया है कि 63 minus x is equal to x तो हो गया है, अब हमने इक्वल कर दिया है, ठीक है। तो अब हमें बैलेंस करना है, तो हमें बोला गया कि ये दो गुना है, तो अगर इक्वल है तो दो गुना ऑलरेडी हो गया होगा, है ना। तो इसको बैलेंस करने के लिए हमें दो का मल्टीप्लाई यहाँ करना होगा, ठीक है। दो का मल्टीप्लाई हम लोग यहाँ करेंगे। अब हमारा क्वेश्चन हो गया आसान। कैसे, देखो भाई कैसे करना है। हमारे पास जो ऑप्शन है वो है x माइनस सिक्सटी थ्री वाले ऑप्शन तो गलत हो गए सारे, ठीक है। x माइनस सिक्सटी थ्री वाले ऑप्शन गलत हो गए क्योंकि हमारा तो सिक्सटी थ्री माइनस एक्स है, ए कैंसिल हो गया, सी कैंसिल हो गया, बचा बी और डी। तो अगर हम बी ऑप्शन को ध्यान से देखेंगे तो ये है x upon sixty three minus x is equal to two, है ना। तो यही हमारा सही आंसर है। क्यों? क्योंकि सिक्सटी थ्री माइनस एक्स इधर मल्टीप्लाई में है, इधर आके डिवाइड हो जाएगा, तो ये टू is equal to हो जाएगा x upon sixty three minus x, ठीक है। तो आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा option number B, sixty three minus x. अब यहाँ पे कंफ्यूजन कहाँ हो सकता है कि सर टू का मल्टीप्लाई हमने यहाँ क्यों किया, यहाँ क्यों नहीं किया। इसका कारण क्या होता है, देखिए हमको बैलेंस करना होता है। जब हमने, जैसे समझ लो कि दो नंबर हैं।
एक है हमने बोला कि जो ट्वेंटी एक फोर्टी नंबर है वो दूसरे नंबर एट्टी का क्या है, दूसरे नंबर एट्टी का डबल है, है ना। जो फोर्टी है वो एट्टी का डबल है। अगर हमें इसको इक्वल करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसको डिवाइड बाई टू करना पड़ेगा या इसको इंटू टू करना पड़ेगा। तो मतलब कहने का मतलब क्या है कि ऑलरेडी तो इक्वल ही है ना, तो हमने जब इक्वल इक्वल का सिंबल लगा दिया है यहाँ पे तो 63 माइनस एक्स और ये वैल्यू इक्वल हो गई है, क्योंकि हमें बोला गया है कि ये डबल है तो ये वाली वैल्यू क्या हो गई आपकी, दोगुनी हो गई, है ना, ये वैल्यू दोगुनी हो गई। अगर दोनों को इक्वल करना है तो उसको बैलेंस करना पड़ेगा, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, बढ़ते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर 139 की तरफ। अगर ये क्वेश्चन किसी को दिक्कत हो तो जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में, ठीक है, तो मैं इसको दोबारा से आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो जो अगला क्वेश्चन है हमारा, दिए गए वृत्त में ओ वृत्त का केंद्र है, यदि O M is equal to four centimetre, त्रिज्या O A is equal to five centimetre तथा O M is perpendicular to A B हो तो जीवा ए बी का मान होगा। तो अगर थोड़ा सा बहुत टर्म्स जो है इंग्लिश में भी देख लेते हैं। एक वृत्त का ओ वृत्त का केंद्र है, यानी जो ओ है वो सेंटर है, O M is equal to four आपको दे रखा है, त्रिज्या ओ ए दे रखी है, त्रिज्या का मतलब रेडियस आपको ओ ए फाइव सेंटीमीटर दे रखी है, और आपको बोला गया कि जो ओ एम है वो ए बी पर परपेंडिकुलर है, तो जीवा ए बी का मान बताना है, आपको इसकी वैल्यू बतानी है, है ना, आपको इसकी वैल्यू बतानी है। तो ये बहुत आसान क्वेश्चन है। हमको क्या करना है एक्चुअली, हमको पाइथागोरस थ्योरम यहाँ पे लगानी है। ठीक है, यहाँ से ए एम और जो बी एम होगा ये इक्वल होगा। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, पाइथागोरस थ्योरम, क्योंकि ये 90 डिग्री है तो पाइथागोरस थ्योरम लग जाएगी। और पाइथागोरस थ्योरम क्या कहती है, जो आपका हाइपोटेन्यूज होता है यानी जो कर्ण होता है, यानी यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग क्या होगा, देखो पहले समझ लो कि पाइथागोरस थ्योरम होती क्या है। देखो अगर कोई ऐसा ट्रायंगल है जो राइट एंगल्ड है, यानी समकोण त्रिभुज है हिंदी में, ये वाला जिसमें 90 डिग्री का एंगल बनता है, तो हमारा जो ये वाली भुजा होती है इसका स्क्वायर बराबर होता है इन दोनों के स्क्वायर के एडिशन के। यानी अगर मैं इसको ए बी सी नाम दे दूं तो जो जो 90 डिग्री के अपोजिट वाला है वो कर्ण कहते हैं, हाइपोटेन्यूस इंग्लिश में कहते हैं। तो ए सी का जो स्क्वायर होता है वो B C square plus A C square होता है। ये होती है हमारी पाइथागोरस थ्योरम। इसी का यूज हमें करना है। तो हमारे पास जो ट्रायंगल है वो ये है, है ना। तो इस ट्रायंगल में जो कर्ण होगा वो क्या होगा, फाइव सेंटीमीटर, यानी इसमें क्या लगेगा फॉर्मूला, ए ओ का square is equal to A M का स्क्वायर प्लस ओ एम का स्क्वायर। तो ए ओ कितना है, फाइव का square is equal to A M कितना है, ए एम हमको निकालना है, ए एम का स्क्वायर प्लस ओ एम कितना है, फोर का स्क्वायर है। तो फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन को उधर लेके आ जाइए, ये हो जाएगा आपका ए एम का स्क्वायर। ठीक है, तो पच्चीस में से सोलह माइनस करोगे नाइन आएगा, तो नाइन इज इक्वल टू हो जाएगा ए एम का स्क्वायर, तो A M is equal to हो जाएगा अंडर रूट ऑफ नाइन, यानी A M is equal to हो जाएगा आपका थ्री, है ना, यानी ए एम आपका थ्री हो गया। तो अगर ए एम थ्री है तो ए से लेके बी तक कितना होगा, थ्री प्लस थ्री सिक्स होगा। इसमें ऑप्शंस शायद मेरे ख्याल से किसी वजह से छूट गए होंगे, ऑप्शन तो होने चाहिए थे, मैं देखता हूँ, रुको नीचे ऑप्शन होंगे शायद, हाँ बिल्कुल है ऑप्शन, ये रहे हमारे ऑप्शन। तो ऑप्शन हमारे पास है, ऑप्शन हमारा आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी सिक्स सेंटीमीटर। तो उम्मीद करता हूँ कि क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी, आसान क्वेश्चन था, बस पाइथागोरस थ्योरम को हमको समझना था। ठीक है, चलो जी बढ़ते हैं हमारे अगले क्वेश्चन की तरफ। तो जो हमारा अगला प्रश्न है वो है किसी त्रिभुज के कोण दो अनुपात तीन अनुपात पांच के अनुपात में है। बहुत ही आसान क्वेश्चन। तो प्रत्येक कोण की माप क्या होगी? देखिए कोई भी अगर ट्रायंगल है, किसी भी तरह का ट्रायंगल है, वो एक समकोण त्रिभुज है यानी राइट एंगल है, वो एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है यानी समबाहु त्रिभुज है, या वो आइसोसेलेस ट्रायंगल है। आइसोसेलेस ट्रायंगल क्या होता है? जिसमें उसकी दो भुजाएं बराबर होती हैं। वो कैसा भी त्रिभुज है, आप maths वालों को पता भी होगा, उस त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योग यानी तीनों इंटरनल एंगल्स का जो सम होता है वो 180 डिग्री होता है। होता है नहीं होता है? तो हमें बोला गया कि तीनों के जो कोण है वो दो अनुपात तीन अनुपात पांच के अनुपात में है। तो आप क्या अज्यूम करोगे, जो एक कोण है वो टू एक्स हो गया, दूसरा कोण है वो थ्री एक्स हो गया, और तीसरा कोण ये फाइव एक्स हो गया। ये है ना टू थ्री फाइव, तो इसको टू एक्स मान लो, इसको थ्री एक्स मान लो, इसको फाइव एक्स मान लो। ठीक है, तो हमें पता है कि इन तीनों का योग किसके बराबर, एक सौ अस्सी के बराबर है, है ना। तो यानी two x plus five x plus three x is equal to एक सौ अस्सी। तो पांच और दो सात और तीन दस, यानी टेन एक्स बराबर हो जाएगा वन एट्टी, यानी एक्स का मान आ जाएगा एक सौ अस्सी बट्टा दस यानी अट्ठारह। एक्स की वैल्यू अट्ठारह आ गई, तो अब यानी एक्स की वैल्यू अगर अट्ठारह है तो इसकी वैल्यू कितनी होगी, टू एक्स की वैल्यू अट्ठारह दूनी छत्तीस, थ्री एक्स की वैल्यू कितनी होगी, अठारह तिया एटीन थ्री जा फिफ्टी फोर और फिफ्टी फाइव एटीन फाइव जा नाइन्टी डिग्री, यानी जो हमारा आंसर होगा वो होगा thirty six degree continuously forty five और फिर नाइन्टी, तो थर्टी सिक्स फिफ्टी फोर और नाइन्टी, फोर्टी फाइव मैंने गलती से बोल दिया, यानी ऑप्शन नंबर ए हमारा क्या होगा, सेकंड आंसर होगा ये वाला। ठीक है, आसान क्वेश्चन था, बिल्कुल भी डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। बढ़ते हैं हमारे आज के अगले प्रश्न की तरफ। ठीक है, देखो मेरी जो स्पीड है वो काफी तेज रहती है पढ़ाते वक्त, क्योंकि टाइम वेस्ट मेरे को नहीं करना है, है ना, नहीं अपना करना है ना आपका करना है, तो टाइम की बर्बादी बिल्कुल नहीं करनी चाहिए कि मैं धीरे धीरे लंबा खींच दूं और फिर आपको समझाऊं, है ना, कोई मतलब नहीं है, फालतू बातें करूं कोई मतलब नहीं है। सिर्फ पढ़ने आए हैं तो सिर्फ पढ़ाई करेंगे और प्रॉपरली चीजों को समझेंगे। ठीक है, ठीक है। श्याम ने एक पुरानी साइकिल एक सौ छत्तीस रुपए में बेचकर पंद्रह प्रतिशत हानि पाई, वह उसे कितने में बेचता है कि उसे पंद्रह प्रतिशत, यहाँ पे एक चीज मिसिंग है, यहाँ पे लिखना चाहिए था इनको लाभ होता, ठीक है, मिसप्रिंटेड है, लाभ होता, पंद्रह प्रतिशत लाभ होता। ठीक है, अब देखिए अगर ये क्वेश्चन है Profit Loss का, लाभ हानि का, तो सबसे पहले मैं आपसे रिकमेंड करूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहां पे Profit Loss की Playlist है, उसको पढ़िए। बहुत ही एडवांस मेथड से आपको Profit Loss पढ़ाया गया है, कोई फॉर्मूला याद करने की जरूरत नहीं है, कुछ नहीं है, बिल्कुल चुटकियों में उंगलियों पे आंसर निकालोगे, उंगलियों के दिमाग में आंसर निकालोगे, पेन चलाने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। तो एक बार जाके पढ़ो। फिलहाल मैं इस क्वेश्चन को आपको बताता हूँ। श्याम ने एक पुरानी साइकिल एक सौ छत्तीस रुपये में बेची और पंद्रह प्रतिशत की उसको हानि हुई।
वह उसे कितने में बेचता कि उसे पंद्रह प्रतिशत का लाभ होता। अब थोड़ा सा Profit & Loss यानी हानि लाभ पे बात करते हैं। मैंने आपको बता रखा है किसी भी चीज़ का जो क्रय मूल्य है, जो कॉस्ट प्राइस है, उसको आप हमेशा सौ प्रतिशत मानेंगे। मैंने बहुत बार आपको बता दिया है। अगर आप लोगों ने Profit & Loss मेरे से पढ़ा होगा तो आपने देखा होगा क्रय मूल्य को हमेशा आप हंड्रेड परसेंट के इक्वल मानेंगे, ठीक है, सौ प्रतिशत के इक्वल मानेंगे। और जिससे जैसे जैसे लाभ होगा, जैसे यहाँ पे पहले पंद्रह प्रतिशत की हानि हुई है, तो जब पंद्रह प्रतिशत की हानि हुई तब उस केस में सेलिंग प्राइस यानी विक्रय मूल्य आपका सौ में से पंद्रह माइनस कर दो, पिचासी प्रतिशत हो जाएगा, ठीक है। सिमिलरली अगर उसको पंद्रह प्रतिशत लाभ कमाना है उस केस में जो सेलिंग प्राइस होगा वो एक सौ पंद्रह प्रतिशत हो जाएगा। बस इतना सा काम है, कोई फॉर्मूला याद करने की जरूरत नहीं है, कुछ नहीं है, ठीक है। अब देखो उसने पंद्रह प्रतिशत हानि हुई तो उसने एक सौ छत्तीस में बेचा, यानी कॉस्ट सेलिंग प्राइस कितना है, एक सौ छत्तीस रुपए है। कब? जब पिचासी प्रतिशत पे उसने बेचा, यानी पंद्रह प्रतिशत की हानि का मतलब पचासी परसेंट पे उसने बेचा, यानी पचासी परसेंट की जो वैल्यू है वो एक सौ छत्तीस हो गई। सिंपल, ये आपका सेलिंग प्राइस मैंने आपको बताया और ये आपको दे रखा है। अब अगर आप फॉर्मूले से करोगे ना तो पहले आपको कॉस्ट प्राइस निकालना पड़ेगा, फिर उसके बाद दूसरे फॉर्मूले में रखना पड़ेगा, कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। अब क्या बोला है, वह उसे कितने में बेचता अगर उसे पंद्रह प्रतिशत का लाभ होता, ठीक है। तो पंद्रह प्रतिशत के लाभ में मैंने एसपी कितना बोला हुआ है, एक सौ पंद्रह परसेंट, तो पचासी परसेंट की वैल्यू अगर एक सौ छत्तीस है तो जी एक परसेंट की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक सौ छत्तीस बट्टा पिचासी। इसको आप ऐसे समझ सकते हो कि पिचासी चॉकलेट अगर एक सौ छत्तीस रुपए की है तो एक चॉकलेट कितने की होगी, एक सौ छत्तीस बट्टा पिचासी। तो वही कंसेप्ट यूनिटरी मेथड मैंने यहाँ पे लगा रखा है, ठीक है। तो एक सौ छत्तीस, तो अगर वन परसेंट की वैल्यू one thirty six upon eighty five है, आपको क्या निकालना है, एक सौ पंद्रह की वैल्यू निकालनी है, तो एक सौ पंद्रह प्रतिशत की वैल्यू निकाल लीजिए, तो हो जाएगा एक सौ छत्तीस अपॉन eighty five into one one five, ठीक है। तब ये एट्टी फाइव है, ये आपका वन वन फाइव है। हम एक काम करेंगे, हम इसको कट करेंगे तो सेवनटीन से कट जाएगा, देखो ये सेवनटीन फाइव ज़ा एट्टी फाइव, ठीक है, और सेवनटीन से ये कटता है आपका सेवनटीन एट ज़ा वन थर्टी सिक्स, ठीक हो गया। फिर पाँच से इसको काटो, पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह, ये हो जाएगा आपका आठ तिया चौबीस, आठ दूनी सोलह, सत्रह अट्ठारह, वन एट्टी फोर रुपये। अगर मतलब उसको पंद्रह प्रतिशत का लाभ कमाना होगा तो उसको इस आर्टिकल को, इस पुरानी साइकिल को एक सौ चौरासी रुपये में बेचना होगा। समझ में आया? दोबारा से एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ क्विकली। क्रय मूल्य हमेशा सौ प्रतिशत मानोगे, जितना लॉस होगा उतना सौ में से माइनस करो। अगर पंद्रह प्रतिशत का लॉस हुआ है तो हंड्रेड माइनस फिफ्टीन, पिचासी प्रतिशत सेलिंग प्राइस। दूसरे केस में पंद्रह प्रतिशत का लाभ आपको निकालना है तो उस केस में सेलिंग प्राइस एक सौ पंद्रह परसेंट, क्योंकि इस पिचासी प्रतिशत का मान आपको एक सौ छत्तीस दे रखा है तो पिचासी प्रतिशत का मान एक सौ छत्तीस, एक प्रतिशत का मान एक सौ छत्तीस बट्टा पिचासी, नॉर्मल बेसिक कंसेप्ट। तो एक सौ पंद्रह का मान एक सौ छत्तीस बट्टा पिचासी, यही चीज गुणा एक सौ पंद्रह, आंसर निकाला एक सौ चौरासी रुपए हमारा आंसर आ गया। होपफुली ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा, नहीं आया है दोबारा देखो और कमेंट सेक्शन में बताओ, और उससे पहले एक बार Profit & Loss जाके पढ़ लो, इजीली समझ में आ जाएगा।
ठीक है, देखो मैं चाहता तो इस क्वेश्चन को आपको फॉर्मूले से भी बता सकता था, लेकिन कहाँ यार 2023 में पढ़ रहे हो, कहाँ फॉर्मूले पढ़ते रहोगे, कोई मतलब ही नहीं होता फॉर्मूले पढ़ने का। ठीक है ना, अगला क्वेश्चन देखते हैं। यदि आठ व्यक्ति किसी कार्य को दस दिन में समाप्त करते हैं तो दस व्यक्ति उसी कार्य को कितने दिन में समाप्त करेंगे? फिर से मैं वही कहूंगा, नीचे जाओ डिस्क्रिप्शन में, Time & Work है, उसको पढ़ो अच्छे से पहले, ठीक है ना, वहां पे क्लियर हो जाएगा। हालांकि इस क्वेश्चन को मैं यहाँ पे अच्छे से क्लियर कर दूंगा। तो अगर ऐसा क्वेश्चन आता है कि कुछ व्यक्ति किसी काम को इतने दिनों में करते हैं तो उतने ही व्यक्ति या उसके अलग व्यक्ति कितने दिनों में करेंगे, उसके लिए एक फॉर्मूला याद रखिए, M one D one upon W one is equal to M two D two upon W two. अब यहाँ पे एम वन क्या है, number of person number of days, number of person number of days, W one कार्य और कार्य, क्योंकि इस क्वेश्चन में कार्य बराबर है, उसी कार्य को यहाँ पे लिखा गया ना, उसी कार्य को कितने दिन में करेंगे। अगर यहाँ पे क्वेश्चन कुछ इस तरीके का होता, चलो हम बाद में डिस्कस करेंगे, तो एम वन की जगह पे कितने व्यक्ति हैं, आठ व्यक्ति, तो एम वन की जगह आठ रख दो। कितने दिन लग रहे हैं उनको, दस दिन, तो डी वन की जगह दस रख दो। ठीक है, W one W two same रखने की कोई जरूरत नहीं है, वन रख दो इसकी जगह पे, डब्ल्यू वन वन बराबर एम टू, दस व्यक्ति कितने दिन में करेंगे, डी टू दिनों में करेंगे, ये हमको निकालना है। और डब्ल्यू टू भी वन, क्योंकि उसी कार्य को, सेम कार्य की बात की गई है। अब यहां पर अगर बोला होता समझने के तौर पे कि आठ व्यक्ति किसी कार्य को दस दिन में कर सकते हैं, तो दस व्यक्ति उस काम के दोगुने काम को कितने दिन में करेंगे, तो यहाँ पे डब्ल्यू टू की जगह दो कर देते। अगर बोलता कि दस व्यक्ति उसके आधे काम को कितने दिन में करेंगे, तो यहाँ पे दो की जगह एक बट्टा दो रख लेते। तो यहाँ पे हमें कुछ रखने की जरूरत नहीं है क्योंकि दोनों चीजें सेम है। तो सीधे सीधे M one is M one D one is equal to M two D two. अब यहाँ पे दस जो है मल्टीप्लाई में है, तो आठ गुणा दस बट्टा दस बराबर डी टू, दस से दस कट गया, डी टू आ गया आठ, यानी दस व्यक्ति उस काम को आठ दिन में करेंगे। ऑप्शन ए आपका आंसर होगा। उम्मीद करता हूं कि क्लास आपको अच्छी लग रही होगी। बहुत ही ईजी वे में मैं आपको बता रहा हूं। देखो क्वेश्चन भी बहुत आसान आते हैं, लेकिन लेवल अब धीरे धीरे बढ़ेगा क्योंकि आपको पता है कि dled में बहुत भीड़ होने वाली है। तो अगला प्रश्न है आपका, एक संपत्ति एक्स, वाई और जेड के बीच बांटी जाती है। एक्स और वाई मिलकर चौहत्तर सौ पाते हैं, वाई और जेड मिलकर नाइन्टी फाइव हंड्रेड पाते हैं, जेड और एक्स मिलकर एट्टी फाइव हंड्रेड पाते हैं। तो वाई का हिस्सा आपको निकालना है। बेहद आसान क्वेश्चन, चलिए देखते हैं कैसे करना है, समझ लेते हैं पहले। कोई तीन लोग हैं, कौन कौन है, एक्स वाई जेड, ठीक है, एक्स वाई जेड में बांटा गया, लेकिन आपको एकदम एग्जैक्ट नहीं बताया गया। आपको क्या बताया गया है कि एक्स और वाई मिलके, एक्स और वाई को टोटल कितना पैसा मिला है, सेवेंटी फोर हंड्रेड रुपीज मिला है। उसी तरह वाई और जेड को टोटल मिला के नाइन्टी फाइव हंड्रेड रुपीज मिले हैं। उसी तरह जेड और एक्स को टोटल मिला के आपका एट्टी फाइव हंड्रेड रुपीज मिले हैं। कुछ मत करो, तीनों को जोड़ दो, है ना। तो इसको जब आप जोड़ोगे तो लेफ्ट हैंड साइड अलग जुड़ता है और राइट हैंड साइड अलग जुड़ता है। तो जब आप इसको जोड़ोगे तो यहाँ पे हो जाएगा x plus y plus y plus z plus z plus x, तो एक्स दो बार, वाई दो बार, जेड दो बार। समझ में आया? दो दो बार आएगा ना, ऐसे आएगा। देखो x plus x, y plus y और जेड प्लस जेड दो बार आ गया। इज इक्वल टू इसको जोड़ेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा जीरो जीरो, पांच पांच दस और चार चौदह, कैरी वन, नौ और आठ, नौ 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 अट्ठारह, अट्ठारह और सात पच्चीस, तो ये आ गया तो यहाँ पे ये दो एक्स है, दो वाई है, दो जेड है, यानी two x plus two y plus two z. देखो हालांकि मैं यहाँ पे डायरेक्टली कर सकता था टू कॉमन लेके, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो आपके आर्ट्स बैकग्राउंड के होंगे या कॉमर्स के होंगे, उनको ये चीज़ में दिक्कत होगी। तो अब देखो ध्यान से, यहाँ पे टू एक्स है, ये टू वाई है, टू जेड है, तो सब में टू टू है ना, तो सब में टू कॉमन ले लेंगे। तो टू कॉमन लेंगे तो यहाँ बचेगा two plus x plus y plus z, है ना, बराबर ट्वेंटी फाइव फोर हंड्रेड। तो x plus y plus z is equal to हो जाएगा two five four zero zero upon two. तो टू से इसको कट कर देते हैं, अगर आप ऐसे कट ना कर पाओ तो डिवाइड कर लेना, तो दो एक कम दो हो जाएगा, ठीक है, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, जीरो जीरो, ठीक है, तो यानी one two seven double zero आ गया एक्स वाई जेड, है ना। अब हम क्या करेंगे, ध्यान देना, एक थोड़ी देर के लिए मेरी विजिबिलिटी आपको नहीं मिलेगी क्योंकि मुझे थोड़ा सा जगह चाहिए आपको सोल्यूशन दिखाने के लिए, ठीक है। तो अब हमें क्या मिल गया यहाँ से, हमें मिल गया x plus y plus z is equal to one two seven double zero. इसको हम रिवर्स कर सकते हैं, कैसे, x plus z plus y is equal to one two seven double zero. अब आप ध्यान से देखो तो x प्लस z की वैल्यू आपको दे रखी है, कितनी दे रखी है, एट्टी फाइव हंड्रेड दे रखी है। तो x प्लस z की जगह आप एट्टी फाइव हंड्रेड रख सकते हो, eighty five hundred plus y is equal to one two seven double zero. तो y की वैल्यू हो जाएगी आपकी one two seven double zero minus eighty five hundred, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका one two seven double zero minus eighty five hundred, तो जाएगा जीरो जीरो सात पाँच बारह, आठ दो दस और एक ग्यारह, एक और एक दो, तो आपका आंसर आ जाएगा टू वन टू। अच्छा मैंने जोड़ दिया क्या, ओके सॉरी सॉरी मैंने जोड़ दिया है, मुझे माइनस करना था, है ना, माइनस करना था। तो ये हो जाएगा जीरो जीरो, सात में से पाँच गया दो और आठ चार बारह, चार हज़ार दो सौ, यानी हमारा जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। आसान क्वेश्चन था, बिल्कुल भी डिफिकल्ट नहीं था। एक बार इन सभी क्वेश्चंस को आप लोगों को दोबारा करना चाहिए, वीडियो को दोबारा जाइए, पॉज करिए सोल्यूशन से पहले और दोबारा सॉल्व करिए। जब तक आप ऐसे नहीं करेंगे तब तक जो है वीडियो को पढ़ने का, क्लास को पढ़ने का कोई भी फायदा नहीं है। एक बार रिपीट जरूर क्वेश्चंस को करिएगा। और।